नमस्कार, स्वागत है आपका the news पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। पश्चिम बंगाल की तपती धूप में प्रधानमंत्री Narendra Modi का स्वागत करने के लिए पहुंचे लाखों लोग। जी हां, जो कि ममता बनर्जी के लिए रिजल्ट से पहले ही एक बड़ा झटका है। जिन प्रधानमंत्री Narendra Modi को लगातार ममता बनर्जी बताती हैं बाहरी, आज उन्हीं प्रधानमंत्री Narendra Modi को इस तपती गर्मी में प्यार दे रही है पश्चिम बंगाल की जनता। जी हां, जैसे ही प्रधानमंत्री Narendra Modi का हेलीकॉप्टर पश्चिम बंगाल में पहुंचा और तमाम लोग, यानी कि तमाम भी नहीं, लाखों लोग जो हैं वो सड़कों पर प्रधानमंत्री Narendra Modi के स्वागत में इंतजार करते हुए नजर आए। एक तरफ जो है वो प्रधानमंत्री Narendra Modi के स्वागत और जिस जगह पर रैली थी वहां पर नजर आए लाखों लोग, तो वहीं दूसरी तरफ छत से लेकर सड़क पर पश्चिम बंगाल की जनता ने प्रधानमंत्री Narendra Modi को काफी ज्यादा प्यार दिखाया है। और आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ इस तपती धूप में ये लाखों लोग प्रधानमंत्री Narendra Modi के आगमन उन्हें देखने और सुनने के लिए खड़े हुए, तो वहीं दूसरी तरफ आज पश्चिम बंगाल की हालात, पश्चिम बंगाल में हो रहे भ्रष्टाचार को लेकर भी प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ममता बनर्जी की पार्टी टी एम सी पर बड़ा हमला बोला। और आज प्रधानमंत्री Modi ने कहा है कि पश्चिम बंगाल की आर्थिक बदहाली के लिए सिर्फ और सिर्फ ममता बनर्जी की पार्टी और सी पी एम Congress और तृणमूल Congress पार्टी ही है। इन्होंने इसी के साथ प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ममता बनर्जी की सरकार पर आरोप लगाया कि किस तरीके से राज्य में सभी कारखाने बंद हैं और ये तमाम कारखाने बंद किए गए हैं, पश्चिम बंगाल की बदहाली की गई है सिर्फ और सिर्फ टी एम सी की सरकार की वजह से, क्योंकि आज ममता बनर्जी की जो सरकार है, जो पश्चिम बंगाल में टी एम सी की सरकार है, वो पूरी तरीके से भ्रष्टाचार में डूबी हुई है। इसी के साथ पी एम Modi ने कहा कि टी एम सी और इंडी गठबंधन को पश्चिम बंगाल के विकास की कोई भी चिंता नहीं है। इसी के साथ उन्होंने कहा कि टी एम सी की सबसे बड़ी प्राथमिकता है और वो है अपने वोट बैंक को खुश करना, इसके अलावा टी एम सी पार्टी कुछ भी नहीं सोचती है। देखिए, और इसी के साथ पी एम Modi ने कहा है कि ममता बनर्जी की सरकार ने पश्चिम बंगाल के ओ बी सी समाज और पूरे पश्चिम बंगाल के लोगों को धोखा दिया है।
आजादी के पहले एक समय वो भी था जब बंगाल लाखों देशवासियों को रोजगार देता था। आज बंगाल में ज्यादातर फैक्ट्रियां बंद पड़ी है। यहां से नौजवान पलायन करने के लिए मजबूर है।
मैं जरा आपसे पूछना चाहता हूं, ये बंगाल की दुर्दशा हुई है, बंगाल की बर्बादी हुई है, ये हाल किसने किया? मैं आपसे जानना चाहता हूं, ये बर्बादी कौन लाया यहां पर? पहले बंगाल को Congress ने लूटा, फिर लेफ्ट ने लूटा और अब टी एम सी दोनों हाथों से लूट रही है। Congress, सी पी एम, टी एम सी तीनों ही पश्चिम बंगाल की गुनहगार है। लोग ये भी जानते हैं कि सी पी एम को दिया हर वोट ये टी एम सी के खाते में जाएगा। ये पर्दे के पीछे टी एम सी और लेफ्ट वो एक ही सिक्के की दो बाजू है। और यहां के मुख्यमंत्री ने घोषणा भी कर दी है कि वो Delhi में इनका सहयोग करेगी। इसलिए अब बंगाल पर्दे के पीछे चलने वाले सारे खेल समझ चुका है और इसलिए पश्चिम बंगाल हर कोने से एक ही आवाज आ रही है, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, आबार एक बार, आबार एक बार, आबार एक बार। पहले मैंने गारंटी दी थी, न खाऊंगा न खाने दूंगा। अब मेरी गारंटी है, जिसने खाया है उससे बाहर निकालूंगा और जिसका खाया है उसको मैं लौटाऊंगा। ये Modi की गारंटी है। टी एम सी के नेताओं के पास भी ये जो नोटों के पहाड़ निकले हैं, एक एक रुपये का हिसाब होगा।
जिसका लूटा है उसको वापस कैसे मिले, इसके लिए मैं कानूनी रास्ते बना रहा हूं। अब तक लगभग सत्रह हजार करोड़ रुपया, आंकड़ा याद रखेंगे, जो लोगों से लूटा गया था, ऐसे सत्रह हजार करोड़ रुपया उन लोगों को मैं वापस दे चुका हूं, लौटा चुका हूं। बंगाल में भी आपका लूटा हुआ धन आपको वापस मिले, मैं उसके लिए पूरी कोशिश कर रहा हूं। इंडी वाले गरीब और मध्यम वर्ग की कमाई का एक्सरे करने की बात करते हैं। अब Modi इन भ्रष्टाचारियों की, काले धन की, गंदी कमाई की, अब मैं उसका एक्सरे निकालूंगा।
दरअसल अभी देखिए लोकसभा चुनाव जो है वो अंतिम दौर में चल रहा है, सिर्फ एक ही चरण की वोटिंग रह गई है जो कि आने वाले शनिवार को होनी है। और इसी बीच प्रधानमंत्री Narendra Modi आज जो है वो पश्चिम बंगाल के उत्तर चौबीस परगना के बारासात में रैली करने के लिए पहुंचे और यहां पर प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जहां जनता को एक तरफ आश्वासन दिया कि भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से पश्चिम बंगाल में विकास के नए स्रोत ला सकती है, पश्चिम बंगाल में विकास कर सकती है, तो वहीं दूसरी तरफ टी एम सी के नेताओं के पास यानी कि पश्चिम बंगाल में हो रहे भ्रष्टाचार को लेकर प्रधानमंत्री Modi ने ममता बनर्जी की पार्टी और सरकार पर हमला बोला। और पीएम Modi ने कहा कि टी एम सी के नेताओं के पास जो नोटों के पहाड़ निकले हैं, ये एक एक रुपए का हिसाब जो है वो अब होगा। और अब तक यानी कि सत्रह हजार करोड़ रुपए मैं उन लोगों को लौटा चुका हूं जिनका पैसा लूटा गया था। देखिए ये तकरीबन हिसाब जो है वो प्रधानमंत्री Modi के द्वारा दिया गया है कि सत्रह हजार करोड़ रुपए जो है वो उन लोगों के लौटा दिए हैं, उन लोगों को इतना पैसा लौटा दिया गया है जिन लोगों से ये पैसा लूटा गया था। इसी के साथ प्रधानमंत्री Modi ने कहा कि आज जो पार्टियां संविधान संविधान तानाशाही तानाशाही चिल्लाने वालों की ही जमात या पश्चिम बंगाल में आकर देखो कि यहां आखिरकार क्या हो रहा है तो उनकी बोलती बंद हो जाएगी। जी हां, आज जिस तरीके से पूरा विपक्ष देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi पर कभी तानाशाही, कभी कहा जाता है कि देश की बर्बादी हो रही है, संविधान के हिसाब से सरकार नहीं चल रही है, पर आज पश्चिम बंगाल के हालातों को लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi ने सीधा हमला इंडी गठबंधन के ऊपर साधा है और कहा है कि जो पार्टियां तानाशाही और संविधान की बात करती हैं, आज वो पश्चिम बंगाल में आकर देखें तो उनकी बोलती बंद जो है वो पूरी तरीके से हो जाएगी, जो संविधान का रोना रोती है। देखिए, एक तरफ तो विपक्ष और ममता बनर्जी सरकार को लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi की तरफ से ये बड़ा हमला बोला गया है। इसी के साथ इन दिनों जो है वो चक्रवात के दौरान पश्चिम बंगाल के कई इलाकों में काफी ज्यादा नुकसान हुआ है, जहां पर एन डी आर एफ और तमाम टीमें जो हैं वो काम कर रही हैं। और इन चीजों को लेकर भी आज प्रधानमंत्री Modi ने अपनी रैली और जनसभा के दौरान इन चीजों का जिक्र किया और पीएम Modi ने कहा कि मैं सबसे पहले मां काली को नमन करता हूं, उनके आशीर्वाद से मिलकर हमने यानी कि चक्रवात का सामना किया है। और इसी के साथ पीएम Modi ने कहा है कि भारत सरकार चक्रवात पर लगातार नजर रख रही थी और मैं भी संपर्क में था और पश्चिम बंगाल में लगातार रिलीफ का काम एन डी आर एफ और इसी के साथ तमाम टीमें जो हैं वो कर रही हैं। पर आज पश्चिम बंगाल के हालातों पर ममता बनर्जी की सरकार और खुद मुख्यमंत्री का कोई भी ध्यान नहीं है।
আমার বিনম্র শ্রদ্ধা প্রণাম আর ভালোবাস। सबसे पहले तो मैं मां काली को प्रणाम करता हूं। उनके आशीर्वाद से हम सब ने मिलकर साइक्लोन का मुकाबला किया है। साइक्लोन पर लगातार भारत सरकार की नजर थी, मैं भी लगातार संपर्क में था। हमारी एन डी आर एफ और दूसरी टीमों ने अच्छा काम किया है। केंद्र सरकार हर प्रकार से हर संभव मदद राज्य सरकार को दे रही है। भाइयों और बहनों, आज भारत विकसित होने के रास्ते पर चल पड़ा है।
इस विकास का सबसे मजबूत पिलर हमारा पूर्वी भारत है। पिछले दस साल में BJP सरकार ने जितना पूर्वी भारत पर खर्च किया है, उतना पिछले साठ सत्तर साल में नहीं हुआ था। एक कुछ बच्चे, जरा एस पी जी और कैमरामैन, ये कुछ बच्चे बहुत बढ़िया बढ़िया तस्वीर बना के लाए हैं। इधर भी एक बेटी कब से खड़ी है, जरा ले लीजिए। आपने एड्रेस लिखा है पीछे, अपना नाम एड्रेस लिख देना, मैं आपको जरूर चिट्ठी भेजूंगा।
देखिए, एक तरफ ममता बनर्जी को लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi का लगातार ये हमला और वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री Narendra Modi को लेकर ये प्यार जो आज पश्चिम बंगाल की जनता के द्वारा दिखाया गया है, ये कहीं ना कहीं उन आंकड़ों पर नजर डालने की बात ही जिस तरीके से आज जनता का प्यार दिख रहा है, वहीं आज ही दिए गए प्रधानमंत्री Narendra Modi के एन आई एजेंसी को इंटरव्यू में पीएम Modi ने कहा था कि इस बार अगर कहीं पर सबसे अच्छा प्रदर्शन रहने वाला है तो वो BJP का पश्चिम बंगाल में ही होगा। पर अब रिजल्ट और प्रधानमंत्री के बयान में कितनी सच्चाई है, इसका रिजल्ट देखने के लिए कुछ दिनों का इंतजार और है, क्योंकि अब आखिरी चरण के वोट के बाद चार तारीख को आने वाले हैं रिजल्ट। देखना अहम रहेगा, एक तरफ इंडी या फिर फिर एक बार सत्ता में काबिज होगी एन डी ए सरकार। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो, आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।